थेलेगों के लिए बनाया था बाकिया तो बहुत गुरुक गए इसमें तमाम लोग बेंजी लाओ यू प्लीज रिस्पॉंड चर्वाजी सबसे पहले मैं यह कहती हूँ कि पार्टी का टिकट हर व्यक्ति को मिले यह जरूरी नहीं है बिल्कुल और पार्टी के द्वारा लिया गया निरने सर्मोपरी होता है उसमें मैं ज्यादा टिपनी नहीं करूंगी संगठन का निरने सर्मोपरी है रूठे है मना लीजिए यह स संगठन का निरने सर्वोपरी है यह तह है इस वक्त अनिल शर्मा जी भार्तिय जनता पार्टी के प्रतियासी है और भाजपा का प्रतियक कार्य करता हूं उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा है और मानिय जाराम ठाकुर के हाथों को मजबूत करने के लिए खड़ा है पाजी दोनों पार्टी समय बड़ी संकत में हैं यहां पे हिमाचल में आ रहा हूं आमादी पार्टी में आ रहा हूं आपके पास दोनों के लिए बागी जो लोग हैं जो टिकेट चुनाव लड़ रहे हैं बड़ी पुश्किल बनी हुई है बाबुजी विश्चो की सबसे बड़ी पार्टी जो दंब भरती है आज अपने कारेकरता का निरादर कर रही है महिलाओं का निरादर कर रही है और वह व्यक्ति जो चार वर्षों तक मुख्यमंत्री जी को परधान मंत्री जी को कोसते रहे कहते रहे के मंडी में कुछ नहीं हुआ चं प्रतिभासिंग जो यहां से हमने MP जिता कर भेजी मैं मंडी की जनता को बता देना चाहती हूं सुनिए मेरी बात को सुनने का दम रखिये मंडी बासियों उनने कहा कि मैं जीती हूं तो अपर के लोगों की बदालत जीती हूं लोड बालों से मुझे कोई भी सहरुकार नहीं थाग ना कोई उमीद थी यानि को उनने कहा मंडी बालों ने मुझे नहीं चिता आप क्या है नेताओं का हाल कॉंग्रेस पार्टी में लोकतंत्र है मुझे हक है बोलने का मेरे नेता गलत करते हैं मैं यहां से बोलता हूँ इनकी तरह नहीं जोलाच चुठाता हूँ ब्रस्टाचारियों का अच्छा अच्छा तो सिंधिया जी क्या है सिंधिया जी जिन व्यक्तियों को गांधी परिवार ने तीस वर्षों तक शाषन नहीं किया गोदी मीडिया ने कहा कि वो सत्ता में है नियनर्सिमा राओ जी के समय से भारत वर्ष में गांधी परिवार को कोई व्यक्ति प्रधान मंत्री नहीं बना सचिन पाइलेट जो मेरी उमर के हैं सिंधिया जी मेरी उमर के हैं 47 48 के दस दस वर्ष तक उनको कैबिनेट मंत्री भारत सरकार बना कर रखा गुलाम नभी आज यह दियों चले गए हैं तो बिना पोर्टफोलियों के मंत्री भारतिय जनता पार्टी में दुमिला गुलाम नभ अजाज इन्हें रखी बात तो उनकी बात को सर्मा जी आप 18 साल नहीं ने बीजेपी में याद गिनाएं इनको एक एक नेताओं को नाम गारिए बीजेपी इन कॉंग्रेस के कौन गोन नेताओं के साथ क्या क्या है गिनाएंगे मैं मंडी की जनता के लिए लड़ रहा हूं हाँ तो आप भी अवसरवादी हो गए मैं मंडी की जनता के लिए लड़ रहा हूं अगर आप मेरी जगा होते तो आप किसलिए बोट डालते कि आपके विधायक पांच वर्ष कहां रहे करोना के टाइम में कहां रहे बच्चों के रोजगार के लिए उन्होंने क्या किया औ और सबसे बड़ी बात अपने बच्चे के रोजगार के लिए तो उन्होंने पार्टी को लाद मार दी और जब सत्ता की वारी आई फिर उसी पार्टी के अंदर हुस्ते है